Hello friends, welcome back. आज मैं आप सभी के सामने ये स्वेटर डिजाइन लेकर के आई हूँ, जो कि मैंने एक कलर के ऊन में से बनाया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसे मैंने थोड़े जाली दे करके बनाए हैं। तो आप इसे बंडी में आराम से बना सकती हैं या फिर स्वेटर में भी इसे अप्लाई कर सकती हैं, या इवन आप बॉर्डर इसे बना लें, बाजू के दोनों साइड आप बना करके इसे अप्लाई कर सकते हैं। स्टार्टिंग में बॉर्डर के सैंपल के तौर पे आप इसे बना सकती हैं। तो यहाँ पे देखिए, इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये मैंने साथ-साथ फंदों का गैप लिया है। तो अगर आपको ये चौड़ाई सही लगती है तो ठीक है, वरना आप इसे कम कर सकती हैं, पांच फंदे ले सकती हैं इस दोनों डिजाइन के बीच वाला गैपिंग। तो फिर चलिए फ्रेंड्स, बना बताते हैं आपको ये डिजाइन कैसे बनेगा। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए, ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और आप उस वीडियो का देख करके इस्तेमाल कर सकें। चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने थोड़े से सैंपल के तौर पे फंदे निकाले हैं और यहाँ पे एक दो लाइन मैंने उल्टा बीन लिया है बॉर्डर के तौर पे। अब जो है मैं आपको बताऊंगी कि कैसे बनाना है। तो पहले फंदे को हम स्किप करेंगे इस तरीके से और इस तरीके से ज्ञान ओवर करेंगे, उनको लपेटेंगे और यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः और एक सात, सात फंदे बीन लेना है। वापस से हम यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे और यहाँ पे सात फंदे बीनेंगे सीधा, एक दो तीन चार पाँच छः और एक सात। फिर यहाँ पे ज्ञान ओवर कर लेंगे, लास्ट वाला है तो नेक्स्ट इसी तरीके से आपको बनाते जाना है। मैं सात फंदे, फिर ज्ञान ओवर, फिर सात फंदे, फिर ज्ञान ओवर। ये फर्स्ट रो रहेगा आपका। इस तरीके से आपको पूरी सिलाई बीन लेनी है। और सेकंड रो रॉन्ग साइड से आप सभी फंदों को इस तरीके से जो है उल्टा उल्टा बीन करके कंप्लीट करेंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इस रो में हमने एक एक फंदे एक्स्ट्रा बढ़ाए हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जो ज्ञान ओवर किए हैं उसके पीछे ही हमें फंदे घटाना है। पहले हम फंदे को स्किप करेंगे, फिर एक फंदा यहाँ पे हम सीधा बीनेंगे, वापस से यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे और ये दो फंदे जो हैं इसको हमें दो फंदों का एक फंदा करना है सीधा करके इस तरीके से। फिर यहाँ पे one two three four and five, five फंदे बच गए हैं, इसे हम बीन लेंगे। ये ज्ञान ओवर वाले फंदे हैं, इसे भी हम बीनेंगे।
उसके बाद ये ज्ञान ओवर वाले के बाद इसे ऊन को इस तरीके से सीधा कर लेंगे ताकि ये चोटी जो है सीधी सीधी नज़र आए। उसके बाद फिर हम यहाँ पे दो फंदों का एक फंदा करेंगे ऐसे। फिर नेक्स्ट हमें इसी तरीके से आपको प्रोसेस बनाते हुए आपको पूरी सिलाई बना लेनी है। यहाँ पे देखिए ज्ञान ओवर किया हुआ फंदा है तो ये बढ़ते चला जाएगा, तो वापस से हम यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे और उधर जो है नेक्स्ट आप बनाते जाएंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने यहाँ पे एक फंदे को घटा लिया, यहाँ पे एक फंदे को घटा लिया, वापस से हमें एक एक फंदे को बढ़ा लिया है। तो इस तरीके से करके हमें थर्ड जो है, जब हम तीसरे फंदे घटा लेंगे उतना बनाना है। तो देखिए पहले हमें रॉन्ग साइड से इस तरीके से उल्टा उल्टा बीन करके इसे हम कंप्लीट कर लेंगे। वापस से हमें उसी प्रोसेस का इस्तेमाल करते हुए बनाना है। देखिए फ्रेंड्स, उनको अपनी ओर लाएंगे, एक फंदा सीधा बीनेंगे, दो फंदा सीधा बीनेंगे और फिर यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे एक। जैसे कि यहाँ पे देखिए जाली बना है, एक दो, और ये अब तीसरा जाली बन रहा है। तो इसको हमें घटाना है इस तरीके से, दो फंदों का एक फंदा करना है। फिर वापस से हमें एक दो तीन चार, चार फंदे बच गए। एक फंदा बीनेंगे, फिर यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे और इस फंदे को हम घटाएंगे इस तरीके से। देखिए फिर वापस से यहाँ पे बना लेंगे। इधर नहीं घटा रहे हैं इस वजह से मैंने यहाँ पे ज्ञान ओवर नहीं बनाया है। रॉन्ग साइड से सभी फंदों को उल्टा बीनेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन जो है जाली बन चुके हैं। देखिए एक दो तीन, तीन जाली है, ये चौथे जाली में है। तो अब हमें यहाँ पे उल्टे फंदे बनाने हैं। तो इधर देखिए बढ़ रहा है फंदा, तो आप फिर जो है इसको इस तरीके से बीनेंगी, इधर घटाएंगी नहीं। और ये देखिए जाली बना एक दो तीन, वापस से ज्ञान ओवर करेंगे और ये एक फंदे को पलट के सीधा करके और दो फंदा इस तरीके से बना लेंगे। और जो ये चार फंदे हैं इसे हम उनको अपनी ओर लाएंगे और ये उल्टा बीन लेंगे। देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे हमने उल्टे बीन लिए। उसके बाद फिर उन पीछे लेके जाएंगे और ये ज्ञान ओवर वाला जो फंदा है इसे भी हम लेंगे और यहाँ पे वापस से ज्ञान ओवर करके इसे सीधा कर लेंगे और दो फंदों का एक फंदा करेंगे कुछ इस तरीके से। फिर वापस से हम यहाँ चार फंदों को जो है उल्टा बीनेंगे, एक दो तीन चार, उन पीछे और एक ही ज्ञान ओवर किया हुआ।
तो इस तरीके से बना लेंगे। इधर भी फंदा बढ़ाते जाना है, यहाँ पे भी बढ़ाना है और घटाना भी है, तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा। फिर उनको अपनी ओर लेकर के आएंगे और ये जो है, जो हमने फोर फंदे जो हैं उसे उल्टे बीने हैं, इधर से हम इसे सीधा बीन लेंगे। देखिए तीन चार सीधा बीन लेंगे। फिर ये जो है उनको अपनी ओर लेकर आएंगे, एक फंदा यहाँ पे सीधा बीनेंगे। ये जो हमने सीधी लाइन लेकर के आ रहे हैं उसे हम सीधा ही बीनेंगे। फिर ये जाली वाला हिस्सा है इसे भी बीन लेंगे। फिर उसके बाद फिर यहाँ पे जो है फोर फंदे जो है हमने उल्टे बीने हैं उसे फिर उनको पीछे करके इसे हमें सीधा बीन लेना है। एक दो तीन चार, उनको अपनी ओर लेके आएंगे। फिर ये सीधी वाली लाइन जो है जिसे हमें घटाते आ रहे हैं उसे हमें सीधा ही बीनना है। फिर ये जाली वाला हिस्सा है इसे भी बीन लेंगे। तो इस तरीके से करके हमें इसे बनाना है। अब जो है हमें इस डिज़ाइन को इधर मोड़ना है। अब ये हमारे पास इधर फोर जाली तक बन चुके हैं। देखिए one two three four, four जाली बन चुके हैं। अब हमें इस डिज़ाइन को इधर मोड़ना है। तो इस तरीके से पहले फंदे को स्किप करेंगे, एक दो तीन, ये ज्ञान जाली वाला चार, और ये जो सीधी वाली है इसको हम बीनेंगे ऐसे पाँच। उसके बाद फिर ऐसे ज्ञान ओवर डालेंगे। देखिए अब ये जो है हमारे इधर टर्न हो जाएगा, ये हम इधर से इधर जा रहे हैं, तो इसके बाद फिर हमें यहाँ पे जाली बनाना है। और यहाँ पे इस तरीके से ज्ञान ओवर करेंगे और ये उल्टे फंदे जो हैं इसे हम बीनेंगे। देखिए एक दो और एक ये तीन, बस। फिर उन पीछे करेंगे और इसे सीधे बीन लेंगे। देखिए एक दो तीन और ये सीधी वाली लाइन चार। उसके बाद फिर यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे इस तरीके से अपनी ओर करेंगे, क्योंकि इधर उल्टा बीनना है हमें तीन फंदा, एक दो तीन, फिर उन पीछे और ये एक्स्ट्रा फंदे। इस तरीके से आपको ये बनाना है। अब ये हम जो है ये हम टर्न ले रहे हैं और ये सिंपल ही रखे हुए हैं अभी। उसके बाद फिर हमें इसे पूरी सिलाई जो है उल्टा उल्टा बीन करके कंप्लीट कर लेंगे इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स पूरी सिलाई, ये जाली वाला हिस्सा है, पूरी सिलाई हमें उल्टा उल्टा बीन करके कंप्लीट करना है। वापस से हमें सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करना है और ये थोड़ा सा गैप होने के बाद फिर मैं इसमें एक डिज़ाइन आपको बना करके दिखाऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ये तो सिंपल ही है। अब हमें क्या करना है, ये दो फंदों का एक फंदा करना है इस तरीके से घटा करके। देखिए ये जो सीधी वाली लाइन हमने ट्विस्ट किए थे उसमें से हमें एक फंदा इधर से लेंगे और फिर उसके बाद यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे और ये फंदा सीधा जाएगा।
इधर से भी हमें घटाना है। तो देखिए ट्विस्ट किया हुआ फंदा है, इसको हम दो फंदों का एक फंदा करेंगे और उसके बाद फिर यहाँ पे ज्ञान ओवर करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, और फिर रॉन्ग साइड से सभी फंदों को उल्टा। अब जो है इसमें मैं आपको एक डिजाइन बना करके दिखाऊंगी इसी रो में। तो फिर चलिए बनाते हैं इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, ये वाला जो प्रोसेस है हमें इसे बनाते ही रहना है। देखिए ये दो फंदों का एक फंदा करेंगे, फिर यहाँ पे ज्ञान ओवर डालेंगे, फिर एक, दो, तीन, चार, चार फंदे बीन लेंगे और उसके बाद फिर इस वाले फंदे में यहाँ पे सिलाई को इन करेंगे और इस तरीके से फंदे निकालेंगे। फिर ये ज्ञान ओवर करेंगे और यहाँ पे एक फंदे और निकालेंगे। ये जो है एक्स्ट्रा फंदे बन रहे हैं, वापस से हमें ज्ञान ओवर करेंगे और ये फंदे निकालेंगे, ज्ञान ओवर करेंगे और ये फंदे निकालेंगे। इस तरीके से आप इसे जितना चाहे फंदे निकाल सकती हैं, जितना घना आपको ये डिजाइन चाहिए। उसके बाद फिर हम नेक्स्ट जो है बनाएंगे दो फंदे सीधे और ये से फिर हम यहाँ पे दो फंदों का एक फंदा करेंगे, इसे हम घटा देंगे, फिर ज्ञान ओवर करेंगे और ये बाकी फंदों को बनाएंगे इस तरीके से। यहाँ पे वापस से हमें डिजाइन बनाना है तो इस वाले होल में सिलाई को इन करेंगे और इस तरीके से फंदे निकालेंगे, उनको लपेटेंगे, ज्ञान ओवर करेंगे और फिर वापस से हमें इसमें फंदे निकालने हैं। ज्ञान ओवर फंदे, ज्ञान ओवर फंदे, ज्ञान ओवर फंदे, इस तरीके से करेंगे। तो ये जो है एक्स्ट्रा ही फंदे बने हैं, ये इस बात का ध्यान रखना है। तो फिर बाकी फंदों को हम इस तरीके से बीन लेंगे तो कुछ इस तरीके से नजर आएगा। अब हम आ जाएंगे रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड में हमें जितने भी एक्स्ट्रा फंदे थे उसके हमें घटाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से पहले फंदे दूसरे फंदे को बीनना है और ये मैं एक साथ ही एक फंदा जो है एक्स्ट्रा लेंगे। ये अगर हम इसको एक ही बार घटा देंगे तो ये एक्स्ट्रा फंदे बनते चले जाएंगे। तो उसके साथ में हमें यहाँ पे एक्स्ट्रा फंदे जो है लेकर के उसके बाद हमें इसे दो का एक करना है। तो ये जितने हमने एक्स्ट्रा फंदे ये बनाए थे वो तो घट गए, प्लस एक फंदा और भी घटा यहाँ पे।
और फिर बाकी फंदों को इस तरीके से बीन लेंगे। जैसा कि देख पा रही हैं यहाँ पे एक्स्ट्रा फंदे हैं एक, और जो भी हमने यहाँ पे बनाए हैं उसको दोनों को एक साथ ही लेंगे और यहाँ पे घटा देंगे। तो यहाँ पे एक घर और जो है घट गया है। तो ये कुछ इस तरीके से बनेगा। देखिए फ्रेंड्स, फिर वापस से आप इसे इधर से टर्न कर लें, ये जो है इधर टर्न कर लें, फिर इसी तरीके से डिज़ाइन बनाते जाएं। मैंने यहाँ पे थोड़े से सैंपल के तौर पे आपको बना करके दिखाए हैं। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन पसंद आए होंगे। तो हमारे वीडियो को लाइक कर लें और सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching my video. Thank you.